Hello everyone, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके फ़ोन का जो keyboard है वो चेंज हो चुका है तो फिर आप कैसे आपके फ़ोन में जो पुराना वाला keyboard था वो फिर से ला सकते हो। तो चलिए आज के इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, अगर आपको भी जानना होगा कि आप कैसे जो keyboard है इसे चेंज करोगे तो बहुत सिंपल है। हो सकता है कि आपका जो keyboard है वो ऐसा हो चुका है, या फिर हो सकता है कि आपको यहाँ पर आ, कुछ दिखाई ही ना दे, आपको यहाँ पर वॉइस वाला keyboard दिखाई दे। तो फिर आप कैसे Purana Keyboard लाओगे, बहुत सिंपल सा तरीका है। इसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले तो यहाँ पर आपको आपके फ़ोन में जो सेटिंग का ऐप होता है ना उसे ओपन कर देना है। जैसे आप आपके फ़ोन की सेटिंग के ऐप को ओपन करोगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो अभी आपको बहुत सारी सेटिंग्स दिखाई देगी। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले तो नीचे की तरफ आना है। जैसे आप नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर आपको जो है आपके फ़ोन में एक ऑप्शन को ढूंढ लेना होगा जिसका नेम होगा एडिशनल सेटिंग्स का। तो ये आप देख सकते हो मेरे फ़ोन में यहाँ पर ये वाला ऑप्शन है एडिशनल सेटिंग का, और हो सकता है कि आपके फ़ोन में यहाँ पर सिस्टम का ऑप्शन भी हो सकता है। तो सिस्टम या फिर एडिशनल सेटिंग जो भी आपके फ़ोन में लिखा है आपको उसे ओपन कर देना है। जैसे आप इसे ओपन करोगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो अभी आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे। तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर एक ऑप्शन को ढूंढ लेना है जो होगा लैंग्वेजेस एंड इनपुट। तो ये आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का ऑप्शन है ये लैंग्वेज एंड इनपुट का। और हो सकता है कि आपको एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन ना मिले या फिर ये लैंग्वेज एंड इनपुट का ना मिले, तो फिर आपको डायरेक्टली यहाँ पे सर्च कर देना है लैंग्वेज एंड इनपुट। जैसे आप बस लैंग्वेज भी सर्च करोगे ना तो भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ये आप देख सकते हो लैंग्वेज एंड इनपुट का ऑप्शन हमें दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर बस आपको ये जो लैंग्वेज वाला ऑप्शन है इसे ओपन कर देना है। तो हम फिर से यहाँ इसे ओपन कर देते हैं। चलो, आपको क्या करना था, एडिशनल सेटिंग पे जाना है, लैंग्वेज एंड इनपुट पे क्लिक करना है। और अभी आप यहाँ पर देख सकते हो अभी आपको दिखाई दे रहा है लैंग्वेज, करंट keyboard और बहुत सारे ऑप्शन। तो अभी हमें जो keyboard है उसे चेंज करना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जो करंट keyboard वाला ऑप्शन है ना यहाँ पर देखना है। यहाँ पर आपको देखना है कि कौन सा सिलेक्ट है। तो आप देख सकते हो अभी यहाँ पर लिखा हुआ है इमोजी एंड फॉन्ट keyboard, मतलब कि ये वाला keyboard अभी लगा हुआ है। तो आपको इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा गूगल वॉइस टाइपिंग और gboard. तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जो gboard वाला ऑप्शन है ना इस पर क्लिक कर देना है। तो इससे आपका जो गूगल वाला keyboard होता है ना वो फिर से आपके फ़ोन में आ जाएगा। और अगर आप मैनेज पे क्लिक करोगे तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको ये जो gboard है इसे यहाँ से ऑन कर देना है। तो आप देख सकते हो पहले से ही ऑन है। तो अभी आप देख सकते हो अभी मैं जैसे अपने फ़ोन का keyboard ऑन करूँगा ना तो वही वाला हमारा पुराना वाला keyboard फिर से आ चुका है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो अभी यहाँ पर सब कुछ वही पुराना वाला हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप आपके फ़ोन में जो पुराना वाला keyboard है उसे फिर से ला सकते हो। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.